नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Realme GT 5g है या फिर GT 2 है या फिर कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप ऐप लॉक सेट कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे। ऐप लॉक का ऑप्शन है, ऐप लॉक पे क्लिक करना है और इसे ऑन कर देंगे। सेटिंग का ऑप्शन है। अब यहाँ पे ना आपको आपके अपने फ़ोन में ना कोई एक लॉक सेट करना है ऐप लॉक के लिए। तो यहाँ पे सिक्स डिजिट का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप फोर डिजिट का, four to sixteen digit, pattern, alpha numeric, कोई सा भी लॉक ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पैटर्न पे क्लिक कर लूँगी, तो ये वाला पैटर्न मैं रख लूँगी। दोबारा से आपको एंटर करना है, आप अपनी पसंद का कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे ये एक सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर सेट करना होता है, ताकि अगर आप कल को ऐप लॉक भूल जाते हैं तो आप ऐप लॉक को रिकवर कर सके बिना डेटा डिलीट हुए। ठीक है, तो यहाँ से आप सिक्योरिटी क्वेश्चन चेंज भी कर सकते हैं और अपना बना भी सकते हैं। तो सिक्योरिटी क्वेश्चन मैटर नहीं करता है, मैटर करता है आपका आंसर। आंसर आपका सेम होना चाहिए कहीं पे भी, तो आप अपनी मर्जी का कोई भी आंसर सेट कर लेंगे। जैसे मैं अपना नाम सेट कर लूँगी यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे आप रिकवरी के लिए ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हैं, इस पर क्लिक करके डाल लेंगे और सेव पे क्लिक कर लेंगे। और जो भी अकाउंट इसमें लॉगिन है उसे आप लिंक भी कर सकते हैं ऑन करके। इसके बाद चेक मार्क पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे सारी एप्लीकेशन आपको दिख जाएंगी। जो जो एप्लीकेशन को आपको लॉक करना है ना उसे आप ऑन कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने इतनी एप्लीकेशन लॉक कर ली है। यहाँ पे लॉक्ड वाली दिख जाएंगी, ये रही, यहाँ पे ऑल दिख जाएंगी। और इसके बाद ना यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे ना प्राइवेसी पासवर्ड का पा, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और ये और ऑप्शन है। तो यहाँ पे आप खोलेंगे एप्लीकेशन तो यहाँ पे आपको लॉक एंटर करना पड़ेगा। और आप फिंगरप्रिंट वगैरह भी इनेबल कर सकते हैं। अगर आपका पहले से सेट है तो एक ऑप्शन मांगेगा, उसे आप क्लिक कर देंगे तो फिंगरप्रिंट और फेस लॉक भी इनेबल हो जाएगा, जिसे आप ऐप लॉक के लिए यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इस टाइप से आप यहाँ पे ऐप लॉक सेट कर सकते हैं। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।